नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rewantraj mathematics में। दोस्तों आज है संडे और आप सभी को पता है कि संडे अपने चैनल पर एक मेगा Test होता है, जिसमें आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों संडे को ये Test है, इसमें हम राजस्थान जीके, हिंदी और शिक्षण अभिरुचि का Test लेते हैं। तो दोस्तों ठीक तीन बज गए हैं, जितने लोग भी लाइव आ चुके हैं एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। दोस्तों अपना Test शुरू होने वाला है। दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन देखने वाले हैं मेरे प्यारे साथियों, ये Test शुरू होने वाला है, ठीक तीन बज चुके हैं, जल्दी से जुड़ जाइए मेरे साथ, जल्दी से एक बार जुड़ जाइए दोस्तों, फिर शुरुआत करते हैं इस Test की। चलिए तो दोस्तों तैयार हो आप Test देने के लिए? जल्दी से कमेंट करके बताओ, फिर मैं स्टार्ट करता हूं दोस्तों आज का Test. जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों, क्या आप तैयार हैं? चलिए दोस्तों इक्यावन से लेकर के इक्यावन से लेकर के सौ तक के जो क्वेश्चन हैं दोस्तों वे जीके के क्वेश्चन रहने वाले हैं। किसके क्वेश्चन रहने वाले हैं दोस्तों? जीके के क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इक्यावन से शुरुआत करते हैं। आज का अपना पहला क्वेश्चन है, राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बनाया गया था? जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों, राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बनाया गया था? दोस्तों लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, बहुत ज़्यादा लाइव आने चाहिए आज लोग। चलिए प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तीन नंबर ऑप्शन करेक्ट आंसर है दोस्तों। धौलपुर जो है राजस्थान का सत्ताईसवां जिला बना था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है बावन नंबर, राजस्थान में किस संभाग में सबसे अधिक जिले हैं? जल्दी से कमेंट कीजिए, इन चार में से किस संभाग में सबसे अधिक जिले हैं दोस्तों, जल्दी से बताइएगा। सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों, जितने लोग भी लाइव हैं सभी लोगों को कमेंट करना है। चलिए मेरे प्यारे साथियों इसका राइट आंसर रहेगा जोधपुर, एक नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। चलिए दोस्तों अगला आ चुका है, निम्न में से राजस्थान के किस जिले में बांका पट्टी फैली हुई है? दोस्तों बांका पट्टी के दो, कुबड़ पट्टी के दो, किस जिले में फैली हुई है इनमें से? जल्दी से कमेंट करेंगे। चूरू, भीलवाड़ा, सीकर या नागौर। दोस्तों मैं नाम किसी का नहीं लूंगा, आप सभी को कमेंट करता है दोस्तों, नाम लेने से टाइम ज़्यादा खराब होगा दोस्तों, कम समय में अधिक क्वेश्चन करने अपन को। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों नागौर, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर रहेगा। बांगा पट्टी या कुबड़ पट्टी की बात करें तो दोस्तों नागौर में फैली हुई है ये। अगला देखना दोस्तों, एक हज़ार मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह में गुजरती है, किन जिलों से होकर गुजरती है दोस्तों? एक हज़ार मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह में किन जिलों से होकर गुजरती है? जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों।
सभी को कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों, सभी का हार्दिक स्वागत है, सभी को गुड आफ्टरनून दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर एक, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। ठीक है दोस्तों, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, पचपन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मिट्टियों से संबंधित पूछा हुआ दोस्तों, सर ने आपको मिट्टियां बहुत अच्छी प्रकार से पढ़ाई थी। बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या रहेगा? सही सुमेलित नहीं है पूछा है दोस्तों। इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करेंगे। चलिए बहुत ही बढ़िया, इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर रहेगा। श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, भूरी बलुई मिट्टी नहीं पाई जाती है दोस्तों। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट छप्पन नंबर देखना दोस्तों, ऋग्वेद में उल्लेखित नदी कौन सी है? इनमें से किस नदी का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करेंगे। सरस्वती, लूणी, कांतलिया, कांकनी नदियों का टॉपिक भी पढ़ा दिया गया है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक दोस्तों, सरस्वती नदी जो है ऋग्वेद में भी इसका उल्लेख मिलता है, सभी का राइट आंसर था दोस्तों। आयड नदी का नाम उदय सागर के बाद हो जाता है। आयड नदी जो है उदय सागर झील में मिलने के बाद दोस्तों क्या नाम इसका हो जाता है, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे साथियों। सत्तावन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? माही, जाखम, सोम या बेड़च। सभी का राइट आंसर आना चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों। जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इस सेशन को। आज मेगा टेस्ट आपका होता है संडे को और आज ये शुरू हो चुका है दोस्तों। चलिए प्यारे साथियों, सभी का राइट आंसर, इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, बेड़च नदी का नाम आयड नदी हो जाता है उदय सागर झील के बाद में। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी परंपरागत जल की विधि नहीं है दोस्तों? दोस्तों कौन सी परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है इनमें से? राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। नाड़ी, खड़ीन, तालाब या टोबा। जल्दी से बताइए दोस्तों, परंपरागत जल संरक्षण की विधि कौन सी नहीं है? अट्ठावन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा तालाब, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों, सेवण घास किस जिले में विस्तृत रूप से होती है? सेवण घास का संबंध किस जिले से है दोस्तों? विस्तृत रूप से यह किस जिले में पाई जाती है? 59 नंबर क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, सभी का एक साथ राइट आंसर आना चाहिए। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट। क्या रहेगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों, जैसलमेर में सर्वाधिक सेवण घास पाई जाती है मेरे प्यारे साथियों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूँ, साठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। राजस्थान का वह जिला जो विश्व का अद्वितीय पक्षी अभ्यारण्य है, एवं जल पक्षियों का स्वर्ग माना जाता है दोस्तों, वह कौन सा जिला है जहां पर विश्व का अद्वितीय पक्षी अभ्यारण्य भी है और जल पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है? ऑप्शन है दोस्तों अलवर, भरतपुर, उदयपुर और जोधपुर। जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा। साठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों? सभी को एक साथ कमेंट करना है, सभी का राइट आंसर आना चाहिए दोस्तों, नाम किसी का नहीं लिया जाएगा, आपको केवल कमेंट में आंसर करना है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दो दोस्तों, भरतपुर में केवलादेव अभ्यारण्य दो, दोस्तों जो है वो पक्षियों का स्वर्ग कहलाता है मेरे प्यारे साथियों। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखना दोस्तों, राजस्थान में सीता माता अभ्यारण्य जिस जिले में स्थित है वह कौन सा है? सीता माता अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए। इकसठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से किस जिले में है दोस्तों? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा चित्तौड़गढ़, ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों, ठीक है, चित्तौड़गढ़ प्रतापगढ़, ठीक है, चित्तौड़गढ़ करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों इनमें से। चलिए दोस्तों नेक्स्ट है, राजस्थान का कौन सा, कौन सी खाद्यान्न फसल के उत्पादन में भारत प्रथम स्थान, भारत में प्रथम स्थान है? राजस्थान का कौन सी खाद्यान्न फसल के उत्पादन में इनमें से भारत में भी प्रथम स्थान है दोस्तों? जल्दी से बताइए राजस्थान का भारत में प्रथम स्थान। मक्का, जौ, जवार या बाजरा? जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों। बासठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, बासठ नंबर का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर चार बाजरा करेक्ट आंसर आपका रहेगा। भारत में प्रथम स्थान है राजस्थान का उत्पादन की दृष्टि से। अगला है दोस्तों, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान स्थापित है। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थापित है दोस्तों? बीकानेर, जसोल, अविका नगर या जैसलमेर। दोस्तों तिरसठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी जल्दी से कमेंट करना है दोस्तों। तिरसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड दोस्तों, शानदार तैयारी दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन अविका नगर। कहां पर है दोस्तों? अविका नगर में है। चलिए नेक्स्ट अगला देखना दोस्तों, चौसठ नंबर, राजस्थान के बाड़मेर सांचौर द्रोणी में जल की खोज और वाणिज्यिक उत्पादन में कौन सी कंपनी संबंध है? दोस्तों इनमें से कौन सी कंपनी बाड़मेर सांचौर द्रोणी में तेल की खोज कर रही है और वाणिज्यिक उत्पादन कर रही है वहां पर? जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों। काफी पहले भी अपना क्वेश्चन एक दो बार आ चुका है मेरे प्यारे साथियों, ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, जल्दी से कमेंट करना है। चौसठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा केयर्न एनर्जी, ऑप्शन नंबर तीन, केयर्न एनर्जी कार्य कर रही है दोस्तों। अगला देखना दोस्तों, केयर्न एनर्जी कंपनी किस उद्योग से संबंधित है? दोस्तों अभी ऊपर जो पूछा गया था उसी से संबंधित नीचे पूछ लिया दोस्तों। केयर्न एनर्जी जो है कंपनी किस उद्योग से संबंधित है दोस्तों? राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों? पैंसठ नंबर क्वेश्चन का जल्दी से बताइए, चलिए चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, तेल से संबंधित है। अगला देखना दोस्तों, महिंद्रा कंपनी द्वारा स्थापित सेज है। किस जिले में महिंद्रा कंपनी द्वारा स्थापित सेज स्थित है दोस्तों, जल्दी से बताइए। छियासठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, छियासठ नंबर का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर तीन, जयपुर। जयपुर में दोस्तों स्थित है ये, जयपुर आपका करेक्ट आंसर रहेगा छियासठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए दोस्तों आगे देखना, सड़सठ नंबर है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जीरो से छः आयु वर्ग का लिंगानुपात कितना है? राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार दोस्तों जीरो से छः वर्ष का जो आयु वर्ग है दोस्तों उसका लिंगानुपात बताना है राजस्थान का, जल्दी से बताइए दोस्तों। सड़सठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, सभी को राइट आंसर कमेंट करना है। चलिए बहुत ही बढ़िया, सड़सठ नंबर का राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो रहेगा दोस्तों, आठ सौ अट्ठासी। कितना है मेरे प्यारे साथियों? एट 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 है। चलिए नेक्स्ट अगला देखना दोस्तों, राजस्थान में सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? अड़सठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात रखने वाला जिला कौन सा है मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से कमेंट कर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, जल्दी जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर एक, टोंक रहेगा दोस्तों, टोंक इसका करेक्ट आंसर रहेगा। कुछ लोगों ने अच्छा बताया है, सही बताया दोस्तों, जिन्होंने भी बताया सभी का हार्दिक स्वागत दोस्तों। उनसत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान में गांवों को स्वावलंबी बनाने का प्रभावी माध्यम है दोस्तों, कौन सी योजना है जल्दी से बताइए। राजस्थान में गांवों को स्वावलंबी बनाने का प्रभावी माध्यम कौन सा है जल्दी से बताइए दोस्तों। उनसत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों। चलिए मेरे प्यारे साथियों इसका राइट आंसर पहला ऑप्शन रहेगा ग्रामों ग्रामीणोन्मुखी या आर्थिक योजनाओं का निर्माण करके, ठीक है। अगला देखना दोस्तों, राजस्थान में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम कब चल कार्यक्रम चलाया जा रहा है, कितने जिलों में दोस्तों जल्दी से बताइए। सत्तर नंबर का राइट आंसर क्या होगा? सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम कितने जिलों में चलाया जा रहा है मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। बहुत ही बढ़िया फ्रेंड, सभी को अच्छी तैयारी करनी है, सभी को कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों। सभी का हार्दिक स्वागत है। एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों। मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है जल्दी से बता दीजिए दोस्तों, कमेंट करके बताइए दोस्तों मज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है।
चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, ग्यारह जिलों में ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर दो आपका राइट आंसर रहेगा, दूसरा ऑप्शन दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखना मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान में प्रथम सौर पार्क, सोलर पार्क की स्थापना कहाँ की जाएगी? राजस्थान में प्रथम सौर पार्क या इसे सोलर पार्क कहते हैं, इसकी स्थापना कहाँ की जाएगी दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, इनमें से कौन सा शहर और कौन सा जिला है, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर क्या होगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? चलिए दोस्तों दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, बड़ला जोधपुर में इसकी स्थापना की जाएगी, दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखना, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना राजस्थान में कब लागू की गई थी? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीएसटीसी और पीटीटी में आया हुआ क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों। मुख्यमंत्री निःशुल्क यो-, दवा योजना राजस्थान में कब लागू की गई थी दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए। बहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करेंगे दोस्तों। मेरे प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा दो अक्टूबर 2011 से ये योजना शुरू की गई थी, दो अक्टूबर 2011 से। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखना दोस्तों, राजस्थान में राजपुताना महिला नागरिक सहकारी बैंक ने जिस शहर व तिथि से कार्य प्रारंभ किया वह कौन सी है दोस्तों, जल्दी से बताइए। तिहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजपुताना महिला नागरिक सहकारी बैंक ने किस शहर में और कब से कार्य प्रारंभ किया दोस्तों, जल्दी से बताइए। चलिए मेरे प्यारे साथियों इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक रहेगा जयपुर में, और 30 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से ये चालू किया गया है दोस्तों, ठीक है। अगला देखना दोस्तों, पर्यटकों के लिए रेल मंत्रालय के सहयोग से राजस्थान में दूसरी ट्रेन 11 जनवरी 2009 से शुरू की गई है, यह किस नाम से जानी जाती है? पर्यटकों के लिए रेल मंत्रालय के सहयोग से दोस्तों जल्दी से कमेंट कीजिए। चौहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 74 नंबर मेरे प्यारे साथियों जल्दी से बताइए। चलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार रहेगा दोस्तों, राज royal Rajasthan on wheels, royal Rajasthan on wheels correct answer है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने है पिचहत्तर नंबर दोस्तों। सौ तक दोस्तों राजस्थान जीके के क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रीय राज, राजमार्ग संख्या तीन राजस्थान के किस जिले से गुजरता है दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए। पिचहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन के बारे में पूछा है दोस्तों, पिचहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए दोस्तों इसका नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा, option number one correct answer है दोस्तों। धौलपुर से गुजरता है, महाराणा प्रताप की जन्म स्थली है दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए। छिहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से आपको कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों। महाराणा प्रताप की जन्म स्थली क्या है?
सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, अद्भुत प्रदर्शन आप सभी का मेरे प्यारे साथियों। महाराणा प्रताप की जन्म स्थल है दोस्तों कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ दोस्तों चार नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देखना दोस्तों, निम्नलिखित शासकों में से सबसे अधिक किसे मेवाड़ की बौद्धिक व कलात्मक उन्नति का श्रेय जाता है? दोस्तों मेवाड़ की बौद्धिक व कलात्मक उन्नति का श्रेय किस शासक को सबसे ज्यादा जाता है दोस्तों? सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से बताइए। मेरे प्यारे साथियों को एक साथ कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों। राइट आंसर क्या हो जाएगा सेवेंटी सेवन का? चलिए महाराणा कुंभा यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। जिन्होंने भी बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर था। कितने लोगों का आंसर सही है जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। फिर अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है दोस्तों seventy eight number. Seventy eight number आपके सामने आ चुका है। जाट वंश का अठारहवीं शताब्दी के मध्य में किन भूभागों पर आधिपत्य था? जाट वंश का अठारहवीं शताब्दी के मध्य में किन भूभागों पर आधिपत्य रहा था दोस्तों? जल्दी से बताइए। अठहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 78 नंबर आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर और धौलपुर। पहला ऑप्शन दोस्तों भरतपुर और धौलपुर करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखना दोस्तों, चंपारण की संधि किसके मध्य हुई थी? जल्दी से बताइए दोस्तों, इतिहास का क्वेश्चन आपके सामने है। चंपारण की जो संधि हुई थी दोस्तों किनके मध्य हुई थी? जल्दी से बताइए। 79 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, मालवा और गुजरात के सुल्तानों के बीच हुई थी दोस्तों। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा चंपारण की संधि। अगला क्वेश्चन दोस्तों 80 नंबर क्वेश्चन पे पहुंच गए हैं। सौ तक राजस्थान जीके के देखेंगे दोस्तों। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है दोस्तों किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? जल्दी से बताइए। महाराणा प्रताप सिंह, राणा सांगा, राणा कुंभा या पृथ्वीराज चौहान। जल्दी से कमेंट करेंगे मेरे प्यारे साथियों, 80 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार पृथ्वीराज चौहान। दोस्तों चार नंबर ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखना है दोस्तों, हल्दी घाटी के युद्ध में, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के साथ एकमात्र मुस्लिम सरदार कौन थे? हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था दोस्तों उसमें महाराणा प्रताप के साथ में एकमात्र मुस्लिम सरदार कौन सा था दोस्तों? जल्दी से बताइए। 81 का राइट आंसर। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा हकीम खां सूर। पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखना है दोस्तों, कालीबाई जिसने डूंगरपुर पुलिस के हाथों अपने अध्यापक को बचाने में अपनी जिंदगी दे दी थी, वे कहाँ की रहने वाली थी? कालीबाई का संबंध किससे है दोस्तों? जल्दी से बताइए।
बयासी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कहाँ की रहने वाली थी दोस्तों, किस गांव की रहने वाली थी, जल्दी से बताइए। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, यहाँ पर रास्तापाल गांव था दोस्तों। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रह जाएगा, रासपाल, रास्तापाल की घटना इसे क्या कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों, तिरासी नंबर, राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी एवं उनके कार्य क्षेत्र से संबंध में गलत युग्म को पहचानिए दोस्तों। एक तरफ आपको स्वतंत्रता सेनानियों के नाम दे रखे हैं, दूसरी तरफ उनके कार्य क्षेत्र दे रखे हैं दोस्तों। गलत इनमें से कौन सा है? 83 का राइट आंसर आपको जल्दी से कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों। 83 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, पहला ऑप्शन ये असंगत है, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अर्जुन लाल सेठी उदयपुर में उनका कार्य क्षेत्र नहीं रहा था। अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों, चौरासी नंबर, राजस्थान में स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1821 से 22 में भील आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों जल्दी से कमेंट करना है। भील आंदोलन का नेतृत्व राजस्थान स्वतंत्रता संग्राम के दौरान 1821 से 22 में किसने किया था? ऑप्शन है मोतीलाल तेजावत, जमनालाल बजाज, शोभाराम या विजय सिंह पति। दो, दोस्तों क्या हो जाएगा राइट आंसर 84 का? चलिए इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों मोतीलाल तेजावत, ऑप्शन नंबर ए। काफी लोगों ने सही आंसर बताया दोस्तों, वेरी गुड दोस्तों, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। स्वतंत्रता सेनानी है शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे दोस्तों? सागरमल गोपा का संबंध किस जिले से है दोस्तों? ये सवाल है आपके सामने 85 नंबर क्वेश्चन मेरे प्यारे साथियों। सभी को राइट आंसर कमेंट करना है, मैं आपके राइट आंसर का इंतजार कर रहा हूं दोस्तों। एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, लाइव आने वाले लोगों की संख्या को बढ़ा दीजिए दोस्तों। बता दीजिए कि हर रोज संडे को ये टेस्ट होता है दोपहर तीन बजे से। चलिए दोस्तों जैसलमेर इसका करेक्ट आंसर रहेगा। जैसलमेर जिन्होंने भी बताया है बहुत बहुत शुक्रिया सभी का दोस्तों। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो चुका है। अगला है एक स्वतंत्रता सेनानी द्वारा एक काव्य कहा गया था, काव्य पाठ, नौ रत्नों के पंजों से बचो भूप जवावर तुम, जैसाण के किले पे तिरंगा पाओगे, एक राजा के दरबार में किया गया। ये जैसाण का अर्थ क्या है दोस्तों? यहाँ पर जैसाण का अर्थ क्या है मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से कमेंट कर दीजिए। ऑप्शन है आपके जोधपुर, जैसलमेर, जैतारण या जसवंतगढ़। जैसाण का मतलब क्या है दोस्तों इस काव्य में, जल्दी से बताइए दोस्तों। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, सभी का लगभग राइट आंसर है। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा जैसलमेर। जैसाण का मतलब क्या है दोस्तों? जैसलमेर। 87 नंबर आपके सामने आ रहा है दोस्तों, लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किया तो। यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम पधारे हैं तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें। मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लिया जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है, जल्दी से बताइए दोस्तों। मुहर्रम के अवसर पर लिया जाने वाला, प्रयोग में लिया जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? नंगाड़ा, ताशा, मादल या मंजीरा दोस्तों जल्दी से बताइए। 87 का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है मुहर्रम के अवसर पर दोस्तों ताशा काम में लिया जाता है, वाद्य यंत्र है ताशा दोस्तों। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों 87 का। अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों 88 नंबर आपके सामने है, तार से निर्मित वाद्य यंत्र कौन सा है? तार से निर्मित इनमें से कौन सा वाद्य यंत्र है दोस्तों? 88 का राइट आंसर जल्दी से बताना है। ऑप्शन है आपके रावण हत्ता, अलगोजा, मोर चंग या चंग। दोस्तों जल्दी से बताइए 88 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तार से निर्मित वाद्य यंत्र कौन सा है? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर एक रावण हत्ता करेक्ट आंसर है दोस्तों, पहला ऑप्शन करेक्ट रहेगा। अगला है दोस्तों 89 नंबर, संत धन्ना का जन्म किस जिले में हुआ था? संत धन्ना, संत संप्रदाय पढ़ेंगे दोस्तों हम। संत धन्ना का जन्म किस जिले में हुआ था दोस्तों? 89 का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर 89 का करेक्ट आंसर आपको कमेंट में बताना है दोस्तों 89। चलिए बहुत ही बढ़िया, संत धन्ना का जन्म दोस्तों टोंक जिले में हुआ था। टोंक जिले में पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों। 90 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, तैयार हो जाइए दोस्तों। राजस्थान के वे संत कौन है जो राजस्थान छोड़ के बनारस गए थे और रामानंद के शिष्य बन गए? दोस्तों जल्दी से बताइए, राजस्थान के ऐसे कौन से संत थे जो राजस्थान को छोड़कर बनासर, बनारस चले गए थे और रामानंद के शिष्य बन गए थे? दोस्तों 90 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। चलिए दोस्तों वेरी गुड दोस्तों, जल्दी से कमेंट कीजिए, मैं नाम किसी का नहीं ले रहा हूं, सभी के कमेंट देखे जा रहे हैं दोस्तों, नाम किसी का नहीं लिया जा रहा है। अपने को कम टाइम में अधिक क्वेश्चन हल करने हैं। तो दोस्तों धन्ना यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, संत धन्ना ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर है दोस्तों नब्बे नंबर का। अगला देखना दोस्तों इक्यानवे नंबर, केला देवी का मेला कब लगता है? दोस्तों मेले हमने अच्छी प्रकार से पढ़ लिए हैं, तो केला देवी करौली या, या, याद आ रहा है ना दोस्तों, केला देवी करौली का मेला कब लगता है दोस्तों? इक्यानवे नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। ऑप्शन है दोस्तों चैत्र कृष्ण पक्ष, चैत्र शुक्ल पक्ष, वैशाख शुक्ल पक्ष या वैशाख कृष्ण पक्ष। दोस्तों इक्यानवे नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से कमेंट करेंगे मेरे प्यारे साथियों। चलिए बहुत ही बढ़िया, इक्यानवे नंबर का रहेगा दोस्तों दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर, काफी लोगों ने सही बता दिया है, चैत्र शुक्ल पक्ष को ये मेला भरता है दोस्तों करौली में। अगला है दोस्तों बारानवे नंबर क्वेश्चन, कपिल मुनि का मेला लगता है कहाँ लगता है दोस्तों ये पूछा है, पुष्कर में, कोलायत में, गोगा मेड़ी में या मुकाम में? जल्दी से बता दीजिए दोस्तों कपिल मुनि का मेला कहाँ पर भरता है। 92 नंबर आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, 100 तक जीके के क्वेश्चन है, बाद में हिंदी आ जाएगी दोस्तों। चलिए बहुत ही बढ़िया, कोलायत सभी का राइट आंसर है दोस्तों, दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन में। अगला है दोस्तों राजस्थान में कहां पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? राजस्थान में मीनाकारी के गहने कहां पर सबसे प्रसिद्ध है दोस्तों, कहां के प्रसिद्ध है? 93 का राइट आंसर कीजिए दोस्तों, गहने बनाने का सर्वाधिक कार्य मीनाकारी का कहां पर होता है?
जयपुर, उदयपुर, जोधपुर या अजमेर, ऑप्शन चार है दोस्तों आपके सामने, एक ऑप्शन इनमें से राइट है दोस्तों। चलिए बहुत ही बढ़िया, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, जयपुर में ये कार्य किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मुर्कियां कहाँ पर पहनी जाती है? जल्दी से बताइए दोस्तों, मुर्कियां कहाँ पर पहनी जाती है? आभूषण है दोस्तों मुर्कियां। ऑप्शन है आपके गला, नाक, कान या हाथ। जल्दी से बता दीजिए दोस्तों, 94 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत ही बढ़िया, अद्भुत प्रदर्शन सभी लोगों का, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मुर्कियां कहाँ पर पहनी जाती है दोस्तों? कान में पहनी जाती है। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, काफी लोगों ने सही बता दिया दोस्तों, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर है। 95 देखना दोस्तों, गढ़ बीटली दुर्ग कौन सा है? गढ़ बीटली दुर्ग दोस्तों कौन सा है, जल्दी से बताइए। चलिए दोस्तों 95 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए दोस्तों, गढ़ बीटली दुर्ग। चलिए दोस्तों तारागढ़ अजमेर वाले दुर्ग को गढ़ बीटली दुर्ग कहा जाता है। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, काफी लोगों ने सही बता दिया दोस्तों, 95 का राइट आंसर। अगला देखना दोस्तों, कोशवर्धन किले का प्राचीन नाम क्या है? दोस्तों अपना कल किलों का टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, जल्दी से बता दीजिए कोशवर्धन किले का प्राचीनतम नाम क्या है? ऑप्शन है भटनेर का किला, विजय मंदिर किला, शाहबाद का किला या शेरगढ़ का किला। 96 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए दोस्तों। चलिए बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। 96 का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर है दोस्तों, शेरगढ़ के किले का प्राचीनतम नाम क्या है? कोशवर्धन। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला है, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्धृत किए जाते हैं महाभारत से, भगवान कृष्ण के जीवन से, रामायण से या राजपूत राजाओं के जीवन से। दोस्तों पिछवाई जो कलाकृतियों में बने चित्र है वो किससे संबंधित है दोस्तों बताइए। 97 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 97 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी जल्दी से कमेंट करना है सभी को। चलिए बहुत ही बढ़िया, भगवान कृष्ण के जीवन से ये संबंधित होते हैं दोस्तों। दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, काफी लोगों ने बताया है। अगला देखना दोस्तों 98 नंबर, पिछवाई चित्र शैली का मुख्य विषय क्या है? पिछवाई चित्र शैली का मुख्य विषय क्या रहता है दोस्तों? युद्ध, राज दरबार, परिणय प्रसंग या कृष्ण लीला। दोस्तों जल्दी से बताइए, पहले वाले क्वेश्चन से जस्ट रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है मेरे प्यारे साथियों। चलिए दोस्तों श्री कृष्ण लीला 98 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार रहेगा। पिछवाई चित्र शैली का मुख्य विषय रहता है आपका श्री कृष्ण लीला से संबंधित। अगला देखना दोस्तों, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? 99 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? जल्दी से कमेंट करेंगे मेरे प्यारे साथियों। सभी लोगों को एक साथ कमेंट करना है, जितने लोग जुड़ चुके हैं एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सेशन को, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है दोस्तों। मेगा टेस्ट आपका स्टार्ट हो चुका है।
चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर है, पृथ्वीराज विजय जयानक भट्ट के द्वारा लिखी गई थी दोस्तों। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आज का जीके का अंतिम क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, उसके बाद हिंदी विषय आ जाएगा दोस्तों। बिसल देव रासो की मुख्य महिला पात्र निम्नलिखित में से कौन सी थी? बिसल देव रासो की मुख्य महिला पात्र इनमें से कौन सी थी दोस्तों, जल्दी से बताइए। इंदुमती, राजमती, पद्मिनी या देवल देवी। दोस्तों सौ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट करेंगे मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से। इसका राइट आंसर दोस्तों दूसरा ऑप्शन हो जाएगा, राजमती करेक्ट आंसर है दोस्तों। हमने जीके के कितने क्वेश्चन देखे दोस्तों? पचास क्वेश्चन देखे। एक बार मुझे कमेंट करके बताइए कि पचास में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए थे दोस्तों। आज राजस्थान जीके में पचास में से आपके कितने सही हुए दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। सभी साथियों को कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों, सभी साथियों को कमेंट करना है। चलिए बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलिए दोस्तों अब हिंदी लेते हैं। हिंदी में हम तीस क्वेश्चन देखने वाले हैं दोस्तों। हिंदी विषय आपके सामने आ रहा है, हिंदी के हम तीस क्वेश्चन देखेंगे, आपके एग्जाम में भी तीस क्वेश्चन आएंगे। क्या आप रेडी हो दोस्तों? जल्दी से कमेंट करके बताओ, क्या आप तैयार हो हिंदी का टेस्ट देने के लिए? जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। हिंदी का टेस्ट अब आपके सामने आ रहा है दोस्तों। जीके का टेस्ट अपने आपने आकलन कर लिया है, हिंदी का टेस्ट आ रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हिंदी का जो पोर्शन है वो शुरू हो चुका है। एक सौ इक्कीस से लेकर डेढ़ सौ तक हिंदी के तेईस क्वेश्चन देखने वाले हैं, कितने सही होते हैं ध्यान रखना। पहला क्वेश्चन है, हिंदी की डे और ढे ध्वनियाँ कहलाती है, पार्श्विक, स्पर्श, संघर्षी, उत्क्षिप्त या लुंठित। दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा एक सौ इक्कीस का, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे साथियों। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, उत्क्षिप्त डे और ढे कहलाता है। अगला है दोस्तों, किस शब्द में स्वर रहित व्यंजन नहीं है? पक्ष, प्रथा, कर्म या वृथा। दोस्तों जल्दी से बताइए, स्वर रहित व्यंजन नहीं है किस शब्द में? एक सौ बत्तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वर रहित व्यंजन नहीं है। चलिए मेरे प्यारे साथियों एक सौ बाईस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर चार वृथा, ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है दोस्तों, जिन शब्दों के भाषा स्रोत अज्ञात रहते हैं उनको क्या कहा जाता है? तद्भव, विदेशी, देशज या अर्ध तत्सम। दोस्तों एक सौ तेईस का राइट आंसर बताना है मेरे प्यारे साथियों, जिन शब्दों के भाषा स्रोत अज्ञात रहते हैं उनको क्या कहा जाता है?
जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों 123 का राइट आंसर। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, 123 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों क्या? ऑप्शन नंबर तीन, देशज कहलाते हैं। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखना दोस्तों 124 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, तत्सम शब्द कौन सा है? इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है दोस्तों? लौंग, मोती, सितार या गोपाल? जल्दी से बताइए दोस्तों 124 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तत्सम शब्द कौन सा है? लौंग, मोती, सितार या गोपाल? जल्दी से बताइए दोस्तों। चलिए मेरे प्यारे साथियों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर चार, गोपाल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखना दोस्तों 125 नंबर, उस शब्द को छांटिए जो स्त्री का पर्यायवाची है। स्त्री का पर्यायवाची शब्द कौन सा है दोस्तों? अचला, वसुंधरा, दारा या मेदिनी? जल्दी से बताइए दोस्तों 125 का करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए स्त्री का पर्यायवाची शब्द है कौन सा दोस्तों? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया दोस्तों, दारा यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर काफी लोगों ने बताया है। समानार्थक शब्द नहीं है दोस्तों, इनमें से समानार्थक शब्द कौन सा नहीं है? विस्तार, अनंत, व्योम या फलक? जल्दी से बताइए दोस्तों। फलंक लिखा हुआ दोस्तों, विस्तार, अनंत, व्योम या फलंक, इनमें से चारों में से अलग कौन सा है ये बताना है। 126 का करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए वेरी गुड, चौ, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, फलंक आपका अलग है, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा। अगला है दोस्तों, गणतंत्र का विलोम शब्द क्या होगा? लोकतंत्र, स्वतंत्र, निजतंत्र या राजतंत्र? दोस्तों जल्दी से बताइए 127 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गणतंत्र का विलोम क्या होगा? वेरी गुड दोस्तों, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए मेरे प्यारे साथियों, मजा आने वाला है लाइव सेशन में। चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, राजतंत्र गणतंत्र का विलोम है। इनमें से उन्मुख शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? ऑप्शन है दोस्तों प्रमुख, विमुख, सुमुख या प्रतिमुख। दोस्तों 128 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट करेंगे। 128 का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? उन्मुख का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? विमुख हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, विमुख आपका करेक्ट आंसर, दूसरा ऑप्शन काफी लोगों ने बता दिया था। आगत का विलोम शब्द क्या है दोस्तों? एक सौ उनतीस नंबर दोस्तों, कम समय में अधिक क्वेश्चन करने का मिशन। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन, आगत का विलोम शब्द अनागत, विगत, अभ्यागत या विभागत। दोस्तों एक सौ उनतीस का राइट आंसर। चलिए आगत का हो जाएगा दोस्तों विगत, आपका दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। अगला देखना दोस्तों, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो, कन्या पुत्र, कानीन, अवैध पुत्र या कुमारी पुत्र। दोस्तों एक सौ तीस का राइट आंसर जल्दी से बताइए, जिसका पुत्र कन्या के गर्भ से हुआ हो उसे क्या कहा जाता है मेरे प्यारे साथियों? जल्दी से कमेंट लिख के मेरे पास सेंड कर दीजिए मेरे प्यारे साथियों।
चलिए मित्रों बहुत ही बढ़िया, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, उसे कानीन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों, पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द है। पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द कौन सा है दोस्तों, जल्दी से बताइए। दवाग्नि, बड़वाग्नि, जठराग्नि या मंदाग्नि। दोस्तों जल्दी से बताइए 131 का राइट आंसर। वेरी गुड, सभी का लगभग राइट आंसर दोस्तों। तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, तीसरा ऑप्शन जठराग्नि। किस शब्द में अनु उपसर्ग नहीं है दोस्तों? ऑप्शन है आपके अन्वेषण, अनुरित, अनुर्वर या अनुनय। दोस्तों जल्दी से बताइए 122, 132 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 132 आपके सामने है दोस्तों, किस शब्द में अनु उपसर्ग नहीं है? चलिए वेरी गुड, अनु उपसर्ग दोस्तों किसमें नहीं है? तीसरे में नहीं है, तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है दोस्तों, प्रत्यय के बिना बने शब्द को बताइए, ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें प्रत्यय नहीं है दोस्तों? सौदागर, जादूगर, बाजीगर या अजगर। जल्दी से बताइए 133 का राइट आंसर क्या होगा? चलिए लाइक कर दीजिए दोस्तों, शेयर कर दीजिए। हर संडे को तीन बजे अपना लाइव मेगा टेस्ट होता है दोस्तों। 133 का करेक्ट आंसर अजगर रहेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट है। अगला देखना दोस्तों, गवीश का ठीक संधि विच्छेद किस क्रमांक पर है? गवीश का ठीक संधि विच्छेद किसमें है दोस्तों? 134 आपके सामने है। गो प्लस ईश, गो प्लस ईश, गौ प्लस ईश या गे प्लस ईश। दोस्तों जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा 134 का। चलिए पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, पहला ऑप्शन गो प्लस ईश गवीश बनेगा दोस्तों। अगला है उत प्लस श्वसन की सही संधि किस क्रमांक पर है? एक सौ पैंतीस नंबर का राइट आंसर। ऑप्शन देखना दोस्तों, उच्च श्वसन, उच्च वसन, उच्च वसन या उच्च वसन। दोस्तों 135 का राइट आंसर क्या होगा? उत प्लस श्वसन क्या बनेगा दोस्तों, जल्दी से बताइए 135। कमेंट कीजिए दोस्तों, चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, चार ऑप्शनों को देख के दोस्तों कमेंट कर दीजिए राइट आंसर। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा उच्च वसन, ठीक है। 136 है दोस्तों, ऊट पटांग में कौन सा समास है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। 136 ऊट पटांग में कौन सा समास है? बहुब्रीहि, द्वंद्व, द्विगु या अवयवी भाव। ऊट पटांग में कौन सा है दोस्तों? चलिए वेरी गुड दोस्तों, अवयवी भाव आपका करेक्ट आंसर रहेगा, चौथा ऑप्शन। अगला देखना दोस्तों, किसान ने मरु, किसान ने भूमि पर हल चलाया वाक्य में कर्ता, कर्ता एवं अधिकरण क्रम से क्या है? कर्ता एवं अधिकरण क्या है दोस्तों? किसान ने भूमि पर हल चलाया, एक सौ सैंतीस का राइट आंसर बताइए। किसान हल, भूमि हल, किसान भूमि या हल भूमि। आपको एक तो कर्ता बताना है कौन है, एक अधिकरण बताना है दोस्तों।
चलिए बहुत ही बढ़िया, तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, किसान करता है, अधिकरण है भूमि, ठीक है। अगला देखना दोस्तों, अगला, मोहन घर से लौटकर कहने लगा कि उसका मन नहीं लग रहा है। मोहन घर से लौटकर कहने लगा कि उसका मन नहीं लग रहा है। इस वाक्य में रेखांकित पदबंध कौन सा है? संज्ञा पदबंध, क्रिया पदबंधक या क्रिया विशेषण पदबंध या समुच्चय बोधक अव्यय। दोस्तों 138 का राइट आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। मोहन घर से लौटकर कहने लगा कि उसका मन नहीं लग रहा है, कौन सा पदबंध है दोस्तों? बहुत ही बढ़िया मेरे प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन, की या इसीलिए आए, की या इसीलिए आए। तो दोस्तों कौन सा रहता है? संज्ञा पदबंध रहता है, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला देखना दोस्तों, संयुक्त वाक्य का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन है विपुल जो नीना, विपुल और नीना दोनों पढ़ते हैं, जो मनुष्य भगवान धनवान होता है उसे सभी चाहते हैं, मकरंद और विनीता दोनों साथ साथ पढ़ते हैं, या मैं आगे बढ़ गया और वह पीछे रह गया। संयुक्त वाक्य का उदाहरण बताना है दोस्तों, एक सौ उनचालीस का राइट आंसर। चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, मैं आगे बढ़ गया और वह पीछे रह गया। चौथा ऑप्शन संयुक्त वाक्य का उदाहरण है दोस्तों, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। 140 नंबर देखना, भारी मुसीबत में भी कुछ अनिष्ट न होने के लिए उपयुक्त मुहावरा कौन सा है? तीन तेरे होना, बाल बांका न होना, दांत खट्टे करना या आसन डोलना। भारी मुसीबत में भी कुछ अनिष्ट न होने वाला कौन सा मुहावरा है दोस्तों, जल्दी से बताइए। 140 का राइट आंसर। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया, दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, काफी लोगों ने सही बता दिया है, बाल बांका न होना। क्या रहेगा दोस्तों? बाल बांका न होना। अगला देखना दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि बिल्ली के गले में घंटी बांधना लोकोक्ति का अर्थ क्या है? बिल्ली से दोस्ती करना, असमंजस्य में पड़ना, कठिन काम संपन्न करना या भलाई करना। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, जल्दी से बताइए। बिल्ली के गले में घंटी बांधना। जी हाँ दोस्तों, तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर है, कठिन काम संपन्न करना, तीसरा ऑप्शन दोस्तों करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखना दोस्तों, आम के आम और गुठलियों के दाम का सही अर्थ क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने मेरे प्यारे साथियों, चार ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर क्या हो जाएगा। आम के आम और गुठलियों के दाम। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन है एक वस्तु के अनेक लाभ मिलना, आम खाने के बाद गुठलियों को बेच देना, गुठलियों के दाम मिलने पर ही आम बेचना, या आमों के दाम के साथ गुठलियों के दाम भी मिल जाना। दोस्तों पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर बता रहे हैं, पहला ही करेक्ट रहेगा, एक वस्तु के अनेक लाभ मिलना, आम के आम गुठलियों के दाम। अगला देखना दोस्तों, समश्रुत शब्द प्रथा, पृथा और प्रथा का किस क्रम में सही सटीक अर्थ हुआ है? जल्दी से बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पृथा और प्रथा सही अर्थ कौन से है इनमें से बताइए। 143 का राइट आंसर।
चलिए वेरी गुड, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा कुंती और रीति, ठीक है। अगला देखें दोस्तों 144 नंबर, कम समय में अधिक क्वेश्चन, नाम किसी का ले नहीं रहा हूं। किस शब्द युग में सही अर्थ भेद नहीं है? अवलंब, अविलंब यानी सारा या बिना रुके, आसन आसन निकट और बैठने का स्थान, अली अली सखी और भंवरा, अतल अतुल गहरा और बड़ा या काफी। सही अर्थ भेद नहीं हुआ है। 144 में कौन सा आंसर रहेगा? सही अर्थ भेद कौन सा नहीं हुआ? वेरी गुड, तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, इसमें अर्थ सही भेद नहीं हुआ है। अगला देखना दोस्तों 145, किस क्रम में सही मेल नहीं है? ऑप्शन है आपके सामने चार, जल्दी से पढ़िए और राइट आंसर भेज दीजिए मेरे पास। किस क्रम में सही मेल नहीं है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, 145 का करेक्ट आंसर पहला रहेगा दोस्तों, ये गलत है, पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। 146 है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? भौगोलिक, भौगोलिक, भौगोलिक या भूगोलिक। दोस्तों चारों एक जैसे, लेकिन शुद्ध कौन सा है ये बताइए। बहुत सरल क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सेशन को। वेरी गुड दोस्तों, तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, भौगोलिक ये वाला शुद्ध है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है दोस्तों। एक सौ सैंतालीस पे पहुंच गए हैं, डेढ़ सौ तक हिंदी, उसके बाद टीचिंग एप्टीट्यूड। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? आशीर्वाद, आशीर्वाद, आशीर्वाद और आशीर्वाद। दोस्तों जल्दी से बताइए कौन सा आशीर्वाद शुद्ध लिखा गया है। एक सौ सैंतालीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये बीएसटीसी के लिहाज से और अन्य कंपटीशनों के लिहाज से। वेरी गुड, काफी लोगों का राइट आंसर पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, पहला ऑप्शन। 148 देखें दोस्तों, किस क्रम में शुद्ध शब्द है? ज्योत्सना, तदुपरांत, झांसी या तनख्वाह, कौन सा शुद्ध है दोस्तों ये बताइए। 148 में कौन सा शुद्ध है? चलिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन नंबर चार आपका शुद्ध है, तनख्वाह सही है, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। एक सौ उनपचास नंबर देखना, किस क्रमांक का वाक्य शुद्ध है दोस्तों? वे जरूर आएंगे, रावण की औरत मंदोदरी थी, कल रात से पक्षी पेड़ में है या घर में केवल एकमात्र टीवी है? जल्दी से बताइए। एक सौ उनपचास का राइट आंसर कौन सा बिल्कुल शुद्ध है? वेरी गुड दोस्तों, बहुत ही बढ़िया, अद्भुत तैयारी आप लोगों की, शानदार प्रदर्शन मेरे प्यारे साथियों, वेरी गुड। पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, वे जरूर आएंगे, ये शुद्ध है, ठीक है। आज की क्लास का हिंदी का एक, एक सौ पचासवां यानी लास्ट क्वेश्चन, कौन सा शुद्ध क्रम बताइए? रविंद्रनाथ भारत के एक प्रसिद्ध कवि थे या रविंद्रनाथ एक भारत के प्रसिद्ध कवि थे? रविंद्रनाथ भारत के प्रसिद्ध एक कवि थे या रविंद्रनाथ एक भारत के प्रसिद्ध कवि थे? दोस्तों 150 में शुद्ध कौन सा है ये बताइए, क्रम के अनुसार शुद्ध।
150 का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से बताइए। वेरी गुड दोस्तों, इसका पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर जिन्होंने भी बताया है। दोस्तों ये थे हिंदी के 30 परसेंट, आपके कितने सही हुए जल्दी से बताइए। मजा आया कि नहीं आया हिंदी में, जल्दी से बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों, मजा आया कि नहीं आया हिंदी के टेस्ट में। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया दोस्तों, शानदार प्रदर्शन आप सभी लोगों का। वेरी गुड, मजा आया, गुड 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 दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये थे जीके और हिंदी के क्वेश्चन। दोस्तों अपनी टीचिंग एप्टीट्यूड का टेस्ट है, जो शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट है मेरे प्यारे साथियों, शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट जो है हम पिछले संडे की तरह रात को 9 बजे लेने वाले हैं। आज रात को 9 बजे दोस्तों, आज रात को 9 बजे आपका शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट होगा, शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट होगा जिसमें 50 क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों। ठीक है ना, शिक्षण अभिरुचि के 50 क्वेश्चन रात को 9 बजे टेस्ट है, उसमें आना दोस्तों। लगातार मेहनत करिए, पढ़ाई पढ़ाई करते रहिए दोस्तों। मिलते हैं शिक्षण अभिरुचि वाले टेस्ट में लाइव, तब तक के लिए मेरे प्यारे साथियों सभी को गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।